नवस्कार एक बर्फिर्स से आपका स्वागत है बनास फटा फट कुकिंग शो में आज हम लोग बनाने जा रहे हैं कुछ मीठा जिसका नाम है शाही टुकड़ा तो चली बनाते हैं शाही टुकड़ा बनाने के लिए हमने लिया है फोर पिस ब्रेड और ये है रबड़ी इसे एक कटोरी चीनी लिया है इसमें हम लोग पॉनक कटोरी पानी डालेंगे एक कटोरी से थोड़ा सका वैसे हम लोग चीनी जितना लेते हैं उसका हाफ ही पानी डालते है चाशनी बनाने के लिए लेकिन यहाँ पर चाशनी हमें पतली बनानी है इसलिए हमने थोड़ा सा ज्य साइड वाला पोर्शन है उसे हटा देते हैं इस तरह से हमने ब्रेड के चारो तरफ का पोर्शन हटा दिया है अब हम लोग ब्रेड लेकर के उसमें इस रबड़ी को स्लाइस के उपर लगाएंगे यह देखिए इस तरह से लगा दिया हमने अच्छे से इसके उपर इस्प्रेड कर देंगे इस तरह से और इसके उपर यह दूसरा ब्रेड डाल देंगे इसको अच्छे से हाथ से इस तरह से प्रेस कर देंगे जिससे यह एक दूसरे में अच्छी तरह से चिपक जाएगा आए चाशनी चेक करते हैं इसे बिलकुल गाड़ी नहीं करनी है बस यह देखना है कि थोड़ा सा चपचिपा हो जाना चाहिए यह देखिए चपचिपा हो गया है इसे एक टार की चाशनी भी नहीं बनानी है फ्लेम को ओफ कर देंगे एक कड़ाही में हम लोग ओईल हीट करते हैं जब तक यह ओईल हीट होता है इसे इस तरह से बीच से कट कर लेंगे इसे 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 फ्राइ करते हैं इसे हमें डीप फ्राइ में करना है अच्छे से ओईल डालना है मीडियम फ्लेम पे फ्राइ करना है यह देखें बहुत ही सुन्दर कलर आ रहा है थोड़ा सा और इसे फ्राइ करेंगे जब तक इसका कलर रेड नहीं आ जाता है बिलकुल तब तक इसे डीप फ्राइ करेंगे हम लोग देखें बहुत ही सुन्दर कलर आ गया है अब इसे चासनी में डालते हैं चासनी में डाल कर इसे हम लोग चार से पांच मिंट के लिए इसे चासनी में डुबोई रखेंगें रहेंगें इसे बीच बीच में चास्टी में पलटते रहेंगे बिलकुर अच्छी तरह से ये चास्टी में डूबा रहे है ये बनाना बहुत ही आसान है बहुत कम टाइम में ये स्वीट डिश बनकर रेडी हो जाता है फाइब मिनिट्स हो चुके हैं आएए इसे एक डिश में निकालते हैं इसके उपर इस तरह से रबड़ी डाल कर इसे सर्फ करेंगे ये देखे खाने में बहुत ही मज़िदार है और बनाना भी बहुत आसान है जब भी गेस्ट आए इसे आप बिलकुल फटाफट बना सकते है तो ये शाही टुकड़ा बन कर तयार है और इसे बनाना बहुत ही आसान है आप इसे स्वीट डिश में जरूर रेडी करें और अपने परिवार के साथ इसका आनंद ले और अगर आज का हमारा ये डिश पसंद आता है तो हमारे चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कर तब तक के लिए ढलने बाद